मित्रों, जय श्री राम। मैं हूँ आपकी अपनी डॉक्टर उमाश्री। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ दो अप्रैल 2022 पे चैत्री नवरात्र प्रारंभ हो रहे हैं उसके बारे में। जो चैत्री नवरात्र हैं बहुत अहम होते हैं, इसलिए इसके दिन हिंदू नववर्ष की शुरुआत भी होती है और हिंदू नववर्ष प्रारंभ होता है। हिंदू नववर्ष को हम इसी अवसर पर बनाते हैं और जो माता रानी का आशीर्वाद प्राप्त होता है हमें। आज मैं आपको बता रही हूँ माता रानी के पूजा में विशेष सामग्री जो पूजा में ज़रूरी होती है, तो आज इसी पर मैं आपको परिचय दे रही हूँ पूजन सामग्री के रूप में। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल डॉक्टर उमा श्री को आप अभी के अभी सब्सक्राइब करिए, बेल बटन दबाइए और ऑल पर क्लिक करिए। इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहेगी। मैं पूजा पाठ से संबंधित, व्रत उपवास से संबंधित और धर्म कर्म से संबंधित वीडियो बनाती हूँ जो आपको काफ़ी पसंद आती है। और इनका आधार ज्योतिष, तंत्र, मंत्र, वास्तु होता है, न्यूमरोलॉजी होता है और तरह तरह की मैं वीडियो बनाती हूँ जो आपको पसंद आती हैं, लेकिन उनका बेस एस्ट्रोलॉजी ही होता है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं क्या-क्या चीज़ें आपको ज़रूरी हैं। मित्रों, इसमें देखिए नव दुर्गा का जो स्वरूप होता है उसका आप उस, उस तरह की तस्वीर आपको लेनी है। मैं आपको पोस्टर दिखा रही हूँ, इस तरह का पोस्टर भी आप ले सकते हैं, फ्रेम की हुई तस्वीर भी मार्केट में मिलती है, वो भी आप ले सकते हैं। माता दुर्गा की पूजा हो और दुर्गा चालीसा ना पढ़ें, ऐसा कोई हो सकता है? तो दुर्गा चालीसा अवश्य ही नवरात्रों के दिनों में पढ़ना चाहिए। दुर्गा सप्तशती का पाठ भी आप करते हैं तो बहुत उत्तम है। देवी कवच का पाठ आप कर सकते हैं और आपको माँ दुर्गा के द्वादश जो नाम, नाम हैं वो भी आपको जपने, सॉरी बत्तीस नाम हैं माँ दुर्गा के, वो भी आपको पढ़ने चाहिए। ये देखिए पीली सरसों है, ये माता की पूजा में विशेष रूप से प्रयोग में ली जाती है, तो पीली सरसों अवश्य ही प्रयोग में लीजिए। और जो हैं जो बोए जाते हैं, जो को पानी में रखना या उनको पानी में ग्रो करना, बोना बहुत ही शुभ माना जाता है और ऐसा करने से राहुकृत दोष आपके शांत होते हैं। और ये जो है धूप है, धुनी है, इसका प्रयोग भी हवन के सामग्री के एक रूप में किया जाता है। और ये जो है लाई है, इसका प्रयोग प्रसादी के रूप में किया जाता है। और ये है सिंदूर। सिंदूर माता जी की पूजा में बेहद आवश्यक होता है। सिंदूर से जो त्रिशूल बनाया जाता है वो उसका विशेष महत्व है। और रोली भी काम में ली जाती है। रोली और सिंदूर अलग-अलग होते हैं। रोली लाल रंग की होती है और सिंदूर ऑरेंज कलर का होता है। माता रानी की पूजा में सिंदूर का विशेष महत्व है। इसको शुद्ध घी में मिलाकर इसका जो त्रिशूल है वो बनाया जाता है और वो आपके सुरक्षा कवच के रूप में काम में आता है। मेहंदी का प्रयोग होता है श्रृंगार की सामग्री के रूप में, तो आपको ये अवश्य रखनी चाहिए। और ये सिंदूर ही है इसमें, ये जो बॉक्स है इसमें सिंदूर ही है। और देखिए ये कपूर अवश्य ही जोत में काम में ली जाती है, तो कपूर अवश्य ही काम में लेवें। और माता रानी की पूजा में चावल भी आपको लेने हैं। जैसे मैंने देखो यहाँ रख रखा है, मैंने अलग अलग पूजा के बॉक्स बना रखे हैं। तो ये चावल हैं इसमें, और इसमें रोली है, ये मेहंदी है। तो पूजन सामग्री मेरे पास है और मोली भी है। तो तरह तरह से पूजन सामग्री अलग अलग बॉक्स में रखी हुई है। तो पूजा सामग्री के रूप में इन चीज़ों का प्रयोग प्रयोग विशेष रूप से आप करें। हल्दी भी पूजा में बहुत शुभ मानी जाती है, तो हल्दी का प्रयोग भी आप कर सकते हैं। तो माता रानी की पूजा में ये अवश्य रखिए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करिए। ये रखने से आपको माता रानी की कृपा मिलेगी और माता रानी का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। तो आज मैंने आपको बताई माता रानी की पूजा में काम में लेने वाली विशेष सामग्री। माता रानी को लाल पुष्प बहुत प्रिय है। माता रानी की पूजा में लाल पुष्प अवश्य अर्पित करें उनको। और माता रानी की जो पूजा में दुर्गा चालीसा अवश्य जपें, माता रानी का मंत्र भी जपें, तो आपको बहुत उत्तम फल की प्राप्ति होगी। और माता रानी के कई मंत्र हैं जो आप अलग अलग प्रयोजन के लिए प्रयोग में ले सकते हैं। धन वृद्धि के लिए अलग मंत्र है, सुख समृद्धि के लिए अलग मंत्र है, शादी के लिए अलग मंत्र है। तो अलग अलग प्रयोजन के लिए अलग अलग मंत्र हैं, उनका प्रयोग आप करिए, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। आई अगर आज आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करना और कमेंट सेक्शन में आके जय माता रानी अवश्य लिखना। हम भी जब हम जब कभी भी किसी देवी देवता की जय जयकार करते हैं तो हमारा ऑरा बहुत पवित्र हो जाता है और उत्तम हो जाता है। तो माता रानी की जय जयकार अवश्य किया करिए। शिव जी की जय भी अवश्य किया करिए। जय श्री राम, जय श्री कृष्ण भी अवश्य ही कमेंट सेक्शन में आके बोला कीजिए। जैसा कि आपको पता ही होगा, मैं एक एस्ट्रोलॉजर हूँ, 25 साल से ज्योतिष पर काम कर रही हूँ। आप मुझसे ज्योतिषीय सलाह भी ले सकते हैं। आपके जीवन में जो भी समस्या से आप जूझ रहे हैं उनको मुझसे सॉल्व करवा सकते हैं। इसके लिए डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी के ज़रिए हमसे संपर्क करना होता है। एक छोटी सी सलाह आपको संपूर्ण जीवन में खुशहाली दे सकती है, आपके हर संकट मिटा सकती है। तो बिना देरी किए हमसे संपर्क करिए। ये सर्विस चार्जेबल होती है, लेकिन चार्जेस बहुत नॉमिनल है और आप हमसे चार्जेस पूछ सकते हैं और हम आपको बताएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी के ज़रिए हमसे संपर्क करिए। Thank you so much.